तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि कुछ ही घंटों में आपका जो मैथ का पेपर होने वाला है, तो ऐसे में मैथ को लेकर के आपका जो प्रिपरेशन अच्छे तरीके से होना जरूरी है, ठीक है। तो सारे के सारे बच्चे वीडियो को जो शुरू से लेकर के एकदम लास्ट तक बिल्कुल कंसंट्रेट के साथ साथ जो देखते रहिएगा, क्योंकि इस सौ क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में सीधा सीधे जो पूछे जाएंगे, तो इसलिए इस वीडियो को जो शुरू से लास्ट तक बिल्कुल कंसंट्रेट के साथ साथ देखते रहिएगा। और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, एंड then video अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को भी जरूर लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या कर रहा है, सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि सह अभाज्य संख्याओं का मासा होता है। तो सह अभाज्य संख्याओं का मासा कितना होता है, तो एक होता है, यानी कि एक का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। तो निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या किसको कहते हैं, जिसका सिर्फ दो गुणनखंड है। तो देखो सत्ताईस जो है भाज्य संख्या है, पैंतीस भी भाज्य संख्या है, तेरह हमारा अभाज्य संख्या है, क्योंकि तेरह को हम लिख सकते हैं एक गुने तेरह, और इस तेरह का गुणनखंड दो ही ठो, एक तो वन एंड then यह संख्या सौ है। तो जिन संख्या को गुणनखंड दो ठो हो उसको बोलते हैं अभाज्य संख्या, ठीक है। तो दो का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या करा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या किसको बोलते हैं, जिसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलता है। तो देखो सत्रह का वर्गमूल पूरा पूरा नहीं निकलेगा, ठीक है, और सौ का वर्गमूल निकल जाएगा दस, यानी कि पहली बात तो ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा, ठीक है। तो आगे तो हम चेक भी नहीं करेंगे, ठीक है। वैसे करना है तो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। चार का वर्गमूल दो हो जाएगा और सोलह का वर्गमूल चार हो जाएगा और पच्चीस का पांच हो जाएगा, ठीक है। और पांच प्लस चार कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो कहने का मतलब इन तीनों ऑप्शन में ये जो B C and then D है सबके सब परिमेय है, बट ए नंबर ऑप्शन जो है हमारा क्या है, अपरिमेय, ठीक है। तो तीन का ए नंबर ऑप्शन जो करेक्ट है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चार में क्या कर रहा है, काफी शानदार क्वेश्चन है जो कि सीधा सीधी आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है, और हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, ये लिख के ले लो, ठीक है। कर रहा है एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक है। देखो एक सौ चौवालीस का अभाज्य गुणनखंड करना है ना, कर लो एक सौ चौवालीस, ठीक है जी। तो सबसे पहले कितना से लगाएंगे, जल्दी से कमेंट सेक्शन में भरो। सबसे पहले दो से लगाएंगे तो हो जाएगा बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस। अब इस बहत्तर में मैं कितना से लगाऊंगा, दो से लगाऊंगा तो हो गया छत्तीस दूना बहत्तर। अब मैं दो से फिर से लगा लेता हूं तो अठारह दूनी छत्तीस, और फिर मैं दो से लगा लेता हूं तो दो नंबर का अठारह, ठीक है। और यहां से अब मैं लगाऊंगा तीन से, ठीक है, तीन तिया नौ। अब देखना एक सौ चौवालीस को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, एक दो तीन चार, यानी दो कितना बार, चार बार, ठीक है जी। और उसके बाद तीन कितना बार, दो बार, ओके। उसने कहा है कि दो का घातांक, तो दो का घातांक कितना हो गया, चार हो गया, तो यानी कि चार का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, कि दो का घातांक कितना है तो चार है, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पांच जो काफी ज्यादा शानदार क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या अभी अभी मैंने आपको बताया कि जिसका सिर्फ दो ही गुणनखंड हो, ठीक है। तो पांच का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि इकतालीस को हम लोग लिख सकते हैं एक गुने इकतालीस और इसका दो ही गुणनखंड है, इससे ज्यादा हम इसको गुणनखंड कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो पांच का सी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर छह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर छह में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार अशांत है। अशांत किसको कहते हैं कि किसी भी परिमेय संख्या का जो हर का गुणनखंड होता है उसमें ना तो दो होना चाहिए ना तो पांच होना चाहिए, ठीक है, ये चीज आपको पता होना चाहिए। तो छह का सी नंबर, सी नहीं बी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बी में जो लिखा हुआ है ना उनचालीस और बटा में दो सौ तैंतालीस, ठीक है, दो सौ तैंतालीस।
तो पहली बात तो इसको आप कट कर सकते हो, तेरह उनचालीस और तीन से इसमें भागा लगा लो तो तीन अठी चौबीस और उसके बाद एक, ठीक है, तीन एकम तीन। तो अब जब आप इसको सॉल्व करोगे, यानी ऊपर में हो गया तेरह और नीचे में हो गया इक्यासी, तो नीचे का गुणनखंड करेंगे तो इक्यासी को मैं कितना लिख सकता हूँ, तीन गुने तीन गुने तीन, कितना हो गया तीन तीन नौ तीन सत्ताईस और तिया इक्यासी, यानी इक्यासी को मैं लिख सकता हूँ तीन को कितना बार, चार बार। बट इसके गुणनखंड में कहीं पे भी दो और पांच आपको दिख रहा है क्या, नहीं। तो अच्छा एक चीज मैं आपको बताता हूं, शांत कब होता है, तो शांत होता है कि हर के गुणनखंड में या तो दो हो या तो फिर पांच हो या तो फिर दो और पांच दोनों साथ हो, ठीक है, यानी कि केवल दो हो पांच हो या फिर दो पांच दोनों साथ हो तभी बोलते हैं शांत, अदरवाइज बोलते हैं अशांत। लेकिन इसके हर के गुणनखंड में दो और पांच नहीं है बल्कि दूसरा संख्या, तो इसलिए छह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि निम्नलिखित में दशमलव प्रसार कौन सा अशांत है, तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, कि ये जो उनचालीस बटा दो सौ तैंतालीस है ये क्या है, अशांत है, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कह रहा है, जीरो पॉइंट सेवन का यॉर्कर जो है किसके बराबर होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहली बात इस क्वेश्चन को करते कैसे हैं सॉल्व, तो देखना सबसे पहले हम एक्स बराबर मान लेते हैं, ठीक है, जीरो पॉइंट सेवन एंड then इसका यॉर्कर है, ठीक है। अच्छा इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, जीरो पॉइंट सेवन और सेवन सेवन, ठीक है, और यहाँ पे जो सात है ये बार बार आता रहेगा, ठीक है। अब मैं दोनों साइड जो दस से गुना कर लूंगा तो इधर हो जाएगा दस एक्स और बराबर क्या हो जाएगा, दशमलव इसके आगे मूव कर जाएगा, यानी कि सात दशमलव सात दशमलव सात सात और यहाँ पे सात जो है फिर से रिपीट होता रहेगा, ठीक है। इसको बोलेंगे समीकरण नंबर फर्स्ट, इसको बोल देंगे सेकंड, और सेकंड में से फर्स्ट को हम लोग घटा देंगे, ठीक है। तो दस एक्स में से एक एक्स जाएगा तो नौ एक्स और बराबर में कितना हो गया, देखो दशमलव के इधर तो सब कट जाएगा, इधर कितना बचेगा सात में से जीरो बचेगा तो सात, यानी कि एक्स बराबर कितना हो जाएगा जी, जल्दी से बोलो कमेंट सेक्शन में, तो सात बटा नौ, और जल्दी से चेक कर लो कौन सा ऑप्शन सही है, तो सात का ए नंबर ऑप्शन सही है, ठीक है जी। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर आठ में क्या कह रहा है, काफी एकदम सिंपल सवाल है, एकदम जरूर पूछेगा, एकदम पक्का पूछेगा, ठीक है। तो कह रहा है कि दो दस और बीस के लासा और मासा का अनुपात है, दो दस और बीस, तो दो हो गया, दो को मैं लिख सकता हूं दो एकम दो, उसके बाद दस को मैं लिख सकता हूं कितना, दो पचे दस, और उसके बाद बीस को मैं लिख सकता हूं कितना, तो दो दूनी चार और पंचे बीस, ठीक है। तो उसने कहा है इसका लासा, तो लासा क्या होता है और मासा का अनुपात, माने पहले लासा उसके बाद मासा। तो एक काम करते हैं हम दोनों का मासा और लासा निकाल लेते हैं, ठीक है। तो जो सब में कॉमन होता है वो क्या होता है, मासा, तो यानी कि इसका जो एचसीएफ है वो कितना हो जाएगा, तो सब में कॉमन दो है इसलिए एचसीएफ दो हो जाएगा, और लासा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं एलसीएम बराबर, तो जो सब में कॉमन है उसको लिखो, यानी दो सब में कॉमन है तो उसको मैंने लिख दिया है, और जो दो में भी कॉमन है यानी दो दो ठो में भी कॉमन है उसको भी लिखना पड़ता है, तो इसको भी मैं लिख रहा हूं पांच को, क्योंकि इन दोनों में कॉमन है तो हो गया पांच, और उसके बाद जो नहीं भी कॉमन है ना उसको भी लिखना पड़ता है। तो देखो यहाँ पे दो किसी में कॉमन नहीं है तो दो को मैं लिख देता हूं, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, पांच दूनी दस और दूनी बीस, यानी कि इसका जो लघुत्तम है वो बीस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये हो गया एचसीएफ बराबर दो और एलसीएम बराबर मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूं कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक है। अब उसने कहा कि पहले लासा और उसके बाद मासा, तो लासा हो गया बीस और मासा हो गया कितना, तो मासा हो गया दो, इसको कट करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस अनुपात एक हो जाएगा, यानी कि बी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो आठ का बी नंबर ऑप्शन जो है सही है। बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कह रहा है, काफी इजी सवाल है।
करा छियानवे का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, तो छियानवे का अभाज्य गुणनखंड कर लो, ठीक है। तो छियानवे का सबसे पहले मैं दो से लगाऊं तो कितना हो जाएगा, अड़तालीस दूना छियानवे, फिर मैं दो से लगाऊंगा तो कितना हो जाएगा, चौबीस दूना अड़तालीस, एक मिनट, चौबीस दूना अड़तालीस, और फिर मैं दो से लगा दूंगा तो बारह दूनी चौबीस, और फिर मैं दो से लगा दूंगा तो दो छक्के बारह और दो तिया छह, ठीक है जी। यानी दो कितना बार, तो दो हो गया चार बार, और तीन कितना बार, सॉरी चार बार नहीं लगता पांच बार, ठीक है, ओके, दो तो हो गया पांच बार और उसके बाद तीन हो गया एक बार। तो चेक कर लीजिए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो नौ का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते इसी के साथ क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर दस में क्या करा है ये तो मैं नहीं बता रहा हूं क्योंकि इसके जैसा अभी मैंने क्वेश्चन कराया, ठीक है। सबसे पहली बात एक्स बराबर जीरो पॉइंट थ्री इस तरीके से मान लेना, और उसके बाद फिर से दस एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तीन दशमलव तीन हो जाएगा। चलो मैं आपको बता ही देता हूं। तो अब जो है इसमें से इसको घटा लूंगा तो दस एक्स में से एक एक्स जाएगा तो नौ एक्स हो जाएगा, और उसके बाद इधर देखो दशमलव के इधर सब कैंसिल, इधर भी सब कैंसिल, तो तीन में से जीरो जाएगा तो तीन, यानी कि एक्स बराबर कितना, तो एक्स बराबर हो गया तीन बटे नौ, और जब मैं इसको काटूंगा तो कितना हो जाएगा, एक बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से चेक कर लो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो दस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या कह रहा है, जो कि काफी सिंपल सवाल है। चलिए सब बच्चे इसका जो कमेंट सेक्शन में लिखिए, ग्यारह का कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से लिखिए कमेंट सेक्शन में, सबका जो आंसर देख रहा हूं, ठीक है। अच्छा जी, तो ग्यारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि परिमेय और अपरिमेय संख्या का योगफल अपरिमेय संख्या ही होता है, यानी ग्यारह का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बारह में क्या कह रहा है कि जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या है। देखो जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या निकालना है ना, तो इसको हम लोग एपी के मदद से निकाल सकते हैं, ठीक है। पहली बात जीरो और पचास के बीच कितने विषम संख्या है, तो एक हो गया, तीन हो गया, उसके बाद पांच हो गया, डॉट डॉट डॉट, और बीच में ढेरे सारा है, और पचास तो है नहीं, तो पचास के पहले उनचास हो गया, ठीक है। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यानी इसमें ये एपी है और ये इस एपी में एन बराबर हमको चाहिए, ठीक है, क्या चाहिए, एन बराबर हमको चाहिए। तो ध्यान से सुनना, एक सेकंड रुक जाओ, हमको क्या चाहिए, एन बराबर चाहिए, ठीक है। और एपी क्या था हमारा, एक तीन पांच डॉट डॉट, उसके बाद उनचास। तो इसमें ए बराबर कितना हो जाएगा, ए बराबर वन है जी, डी बराबर कितना है तो T two minus T one यानी कि दो हो गया, और टी एन बराबर कितना है तो उनचास हो गया, ठीक है। अब टी एन बराबर फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, टी एन बराबर A plus N minus one into D, यानी कि उनचास बराबर ए, ए के जगह पे कितना one plus N minus one यानी कि एन माइनस वन, और डी के जगह पे कितना, तो डी के जगह पे दो, ठीक है जी। अब देखना ध्यान से, उनचास में से एक घटेगा तो अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस में से दो से भागा देंगे तो चौबीस हो जाएगा, और माइनस एक उधर जाएगा तो यानी कि प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। यानी कि एन बराबर कितना, तो चौबीस प्लस एक यानी कि एन बराबर पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। सारे बच्चों को समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो इसका जो कैलकुलेशन आप खुद से कर लेना, एन बराबर कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। यानी कि इसका बारह का जो है बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए। तो तेरह में क्या करा कि किसी पूर्णांक एम के लिए सम संख्या का रूप है। देखो अगर एम कोई पूर्णांक है, ठीक है, तो सम संख्या तो आपको पता है ना कि दोगुना यानी कि दो के मल्टीपल के रूप में होता है, तो टू गुने एम हो जाएगा यानी कि टू एम यानी कि तेरह का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आइए इसी के साथ हम लोग बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। तो चौदह में क्या करा है कि किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए, किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए ए कॉमा बी का मासा जो है और इनका जो लासा ये किसके बराबर होगा। तो आपको पता है कि दो संख्याओं का मासा और लासा का गुणनफल उन दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है, यानी कि चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। तो देखो पंद्रह नंबर में क्या कह रहा है कि जो आप संख्या देख रहे हैं तो ये कैसी संख्या है? तो देखो दशमलव के बाद कोई ऐसा संख्या नहीं है जो रिपीट हो रहा है, नहीं रिपीट हो रहा है ना, और जा भी रहा है अनंत तक। अनंत तक कैसे पता चला? क्योंकि यहाँ पे डॉट डॉट लगा हुआ है, ठीक है। तो पंद्रह का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है, दशमलव के बाद अशांत है और साथ ही साथ अनावर्त है, ठीक है, यानी कि अनंत तक जा रहा है ना तो कोई रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो पंद्रह का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या कर रहा है कि रैखिक बहुपद में शून्य की संख्या होती है, रैखिक बहुपद में एक शून्यक होते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका सामान्य सूत्र ए एक्स प्लस बी होता है, तो एक्स का मैक्सिमम पावर एक है, इसलिए इसके शून्यकों की संख्या एक हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या कह रहा है कि यदि अल्फा बीटा द्विघात बहुपद इतना कि जो है शून्यक है तो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा? अल्फा प्लस बीटा क्या होता है? माइनस बी बटा ए के बराबर होता है। तो माइनस बी का आने का मतलब है माइनस, और बी का आने का मतलब कितना, माइनस का तीन, और एक आने का मतलब कितना देख लो ध्यान से, तो एक हो जाएगा, तो यानी कि माइनस माइनस प्लस यानी कि तीन हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि सत्रह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। तो अठारह में क्या कर रहा है देख लिया जाए जल्दी जरा ध्यान से। अठारह में क्या कर रहा है कि two x square minus three x minus five का एक शून्यांक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर अठारह जो है, मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे कि इसका जो शून्यक निकालने के लिए दौड़ पड़ेंगे, लेकिन शून्यक हम लोग को नहीं निकालना। आप क्या करो कि इसको जो है इसमें डाल करके देख लो या फिर इसको डाल करके देख लो, जिसको डालने के बाद जीरो आएगा ना उसी को बोल देना शून्यक, ठीक है। तो इसमें माइनस एक हम डाल देंगे ना तो आ जाएगा जीरो। देखो कैसे, दो माइनस एक का स्क्वायर माइनस तीन, यहाँ पे हो गया माइनस एक और माइनस पांच, हमने इसमें माइनस एक डाला है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, माइनस एक का स्क्वायर एक ही होगा, तो दो एकम दो हो गया, और ये कितना हो जाएगा, माइनस माइनस कितना हो जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा हमारा कितना, तो तीन हो जाएगा, यानी प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस तीन एकम तीन, और ये हो गया माइनस पांच, तो तीन दो पांच में से पांच घटेगा तो कितना हो गया जीरो, यानी कि सच में माइनस एक डालने के बाद जीरो आया, इसलिए माइनस एक जो क्या है इसका क्या हो जाएगा, तो एक शून्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में क्या करा है कि यदि किसी द्विघात बहुपद के शून्यांक पांच और माइनस तीन है तो द्विघात बहुपद होगा। देखो अगर आपको पास जो है शून्यक दिया हुआ है तो उसका जो है बहुपद चाहिए, तो क्या करना होता है, सबसे पहले इसका जो योगफल निकाल लो, तो यानी कि योगफल करने का मतलब पांच प्लस माइनस तीन, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू, और इसका गुणनफल निकाल लो, यानी कि पांच गुने माइनस तीन तो बराबर माइनस का पंद्रह हो गया। और बहुपद लिखने का फॉर्मूला क्या होता है, x square minus x alpha plus beta और प्लस में अल्फा इंटू बीटा, इस फॉर्मूला में हम बैठा देंगे। तो ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, और उसके बाद अल्फा प्लस बीटा के जगह पे मैं कितना लिखूंगा, तो अल्फा प्लस बीटा यही है ना, तो यानी कि दो लिख दूंगा, और उसके बाद अल्फा इंटू बीटा के जगह पे माइनस का पंद्रह लिख दूंगा, ठीक है। अब देखो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, x square minus two x minus पंद्रह, तो x square minus two x minus पंद्रह यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलो सबको समझ में आ रहा है ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बीस में क्या करा है कि बहुपद इतना का घात है, इस बहुपद का जो सबसे मैक्सिमम पावर होगा वही होगा इस बहुपद का घात, ठीक है। तो बहुपद इतना का मैक्सिमम पावर क्या है, दो है, ठीक है। तो यानी कि बीस का ए नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। तो इक्कीस में क्या कह रहा है कि बहुपद इतना के शून्यांक है, तो पहली बात आप जो इसका शून्य निकाल भी सकते हो या फिर डायरेक्ट जो है टेस्ट कर लो कि किसको डालने के बाद ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो इसका शून्य निकालना काफी आसान है, इसलिए मैं आपको निकाल के ही दिखा देता हूं, ठीक है। ये देखो कितना है, एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह बराबर जीरो है। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं, एक्स स्क्वायर माइनस रूट ग्यारह का होल स्क्वायर और बराबर में हो गया जीरो, ठीक है जी। अब ये देखो क्या a plus b into a minus b नहीं है क्या, क्योंकि a square minus b square क्या होता है, जल्दी से बोलो, a plus b into a minus b, यानी कि एक्स प्लस रूट ग्यारह और इंटू एक्स माइनस रूट ग्यारह। सच बोला कि नहीं? यस। आगे बढ़ते तो इसको बराबर जीरो करोगे तो माइनस का ग्यारह आएगा और इसको बराबर जीरो करोगे तो प्लस का ग्यारह, यानी कि इक्कीस का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब है, ठीक है। चलिए फटाक से बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बाईस में क्या कह रहा है कि बहुपद, जो द्विघातीय बहुपद आप देख रहे हैं, इतना के शून्यांकों का योग। तो अभी अभी मैंने आपको बताया ना कि मान लेते हैं इसका शून्यांक एक अल्फा और एक बीटा है, तो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, शून्यांकों का योग। तो क्या होता है, माइनस बी बटा ए के बराबर होता है। तो बी के जगह पे कितना है, माइनस का तीन है, मतलब तीन है और माइनस तो ये वाला मैंने लिखा है, और ए के जगह पे कितना है तो वन है, ठीक है जी। तो माइनस तीन बटा एक कहने का मतलब है माइनस तीन, अल्फा प्लस बीटा का जो है मान कितना होगा, माइनस तीन, यानी कि डी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तेईस में क्या करा है, देखो जरा ध्यान से, बहुपदों इतना के शून्यांकों का योग छह है, इतना के शून्यांकों का योग कितना है, छह है, तो के का मान क्या होगा। देखो मैं मान लेता हूं इसका दो शून्य अल्फा और बीटा है, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर वो दे रखा है कि छह है, क्योंकि देखो ना उसने कहा योगफल कितना है छह है, और अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है क्या, माइनस बी बटा ए, तो माइनस और बी के जगह पे कितना है, तो माइनस का के है, और ए के जगह पे कितना है, एक्स स्क्वायर के बगल वाला, यानी कुछ नहीं तो वन, ठीक है, और बराबर में कितना छह। अब इसको गुना कर लेते हैं तो माइनस माइनस ये हो गया प्लस, तो यानी कि के बराबर क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। देखो तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो उसने पूछा के का मान क्या होगा, तो तेईस का डी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 24 में क्या कह रहा है कि बहुपद इतना के मूलों का गुणनफल होगा। देखो मैं मान लेता हूं किसका दो मूल्य है, एक अल्फा और बीटा, तो मूलों का गुणनफल कहने का मतलब है कि अल्फा इंटू बीटा बराबर, ठीक है, तो अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बटा ए, तो सी बराबर कितना है एक, और एक की जगह पे कितना है चार, यानी एक बटा चार हो जाएगा, ठीक है, तो यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। तो पच्चीस में क्या कह रहा है कि द्विघात बहुपदों के शून्यांकों की संख्या होती है, द्विघात बहुपदों के शून्यांकों की संख्या कितनी होती है, तो द्विघात बहुपद में कितने शून्यक होते हैं, दो शून्यक होते हैं, एक अल्फा और बीटा जिसको हम नाम देते हैं, ठीक है, तो यानी कि 25 का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। तो 26 में क्या कह रहा है कि बहुपद इतना के मूलों का योग क्या होगा। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटा ए होता है, तो यानी कि माइनस और बी के जगह पे कितना माइनस का फोर हो गया और ए के जगह पे कितना हो गया वन हो गया, तो यानी कि कितना हो जाएगा फोर जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ। तो सत्ताईस में क्या कह रहा है, रुकना नहीं है, ठीक है, एकदम बढ़ते चलना है। तो चलिए काफी शानदार क्वेश्चन आ गया, काफी एकदम हल्का भी है। कह रहा है द्विघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप है, द्विघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप क्या है, तो a x square plus b x plus c हो जाएगा, यानी कि सत्ताईस का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। मैं देख रहा हूं काफी ऑडियंस जो है लगता है यहाँ पे से जो है कुछ अलग लेवल का ही कुछ कर रहे हैं। चलो देखो हटना नहीं है हम लोग को, एकदम लगे रहना है, ठीक है, क्योंकि अभी आपको पता है कि सत्रह फरवरी से हमारा जो एग्जाम है और आप अगर अच्छे तरीके से मेहनत नहीं करोगे तो कैसे काम चलेगा, तो इसलिए आपको बैठना नहीं है, थकना नहीं है, एकदम जो है लगे रहना है, ठीक है। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। तो अट्ठाईस में क्या करा कि निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है, तो निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है, तो सी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स जो है अंडर रूट के अंदर है और अंडर रूट कहने का मतलब एक्स का पावर कितना हो गया, एक बटा दो हो गया। एक बटा दो कहने का मतलब क्या है कि पूर्णांक हो गया, ठीक है, सॉरी पूर्णांक नहीं है, लेकिन पूर्णांक किसको बोलते हैं, बिना दशमलव वाले को, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, दशमलव हो गया। तो जब दशमलव में आ जाता है तो उस समय क्या बोलते हैं, उसको बहुपद नहीं बोलते हैं, ठीक है। इसमें जो है एक्स का पावर जो है हमेशा धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, बट ये पूर्णांक नहीं है क्योंकि बिना दशमलव में ये नहीं है, मतलब ये दशमलव में, ठीक है, तो ध्यान रखना इस बात का। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस में क्या कह रहा है, यदि अल्फा बीटा बहुपद इतना कि मूल है तो एक बटा अल्फा और एक बटा बीटा का मान क्या होगा। देखो ये जो पूछ रहा है ना एक बटा अल्फा और एक बटा बीटा, तो सबसे पहली बात जब मैं इसका एलसीएम लूंगा तो अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा, ऊपर में हो जाएगा बीटा प्लस अल्फा, तो यानी कि ये अल्फा प्लस बीटा इसको चाहिए और अल्फा इंटू बीटा चाहिए। तो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी बटा ए होता है, और अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, सी बटा ए। तो ए से ए गया घरे, तो माइनस बी बटा ए आप ऊपर से देख लो ना कि कितना होता है, तो माइनस बी, बी का आने का मतलब कितना है एक, एंड then एक आने का मतलब कितना एक, तो माइनस एक बटा एक आने का मतलब है माइनस एक, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, उनतीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तीस में क्या ही कह रहा है कि एक द्विघातीय बहुपद के शून्यांकों का योग तथा गुणनफल दो और माइनस पंद्रह, यानी कि अल्फा प्लस बीटा बराबर दो है और अल्फा इंटू बीटा बराबर कितना है माइनस पंद्रह। क्यों? क्योंकि उसने कहा है कि शून्यांकों का योग दिया है और गुणनफल दिया हुआ है, ये माइनस का पंद्रह है, ठीक है जी। तो उसके बाद कहा है कि बहुपद क्या होगा, तो आप एक काम करो इस बहुपद में डाल दो x square minus x alpha plus beta and then alpha into beta, ये फॉर्मूला इसमें डाल दो तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। इसमें डाल देना इस वैल्यू को तो आ जाएगा बी नंबर ऑप्शन, ठीक है। यानी कि तीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो तीस का जो है बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है, निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है, तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक बटा एक्स माइनस वन है ना, तो ऊपर में जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा पावर, ठीक है। और अभी अभी मैंने आपको कहा कि बहुपद होने के लिए एक्स का जो पावर है वो धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, ठीक है। तो इकतीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ। तो बत्तीस में क्या कह रहा है कि समीकरण निकाय दिस एंड देन दिस का आलेख दो सरल रेखाएं हैं जो, यानी कि अगर ये दो समीकरण दिया हुआ है तो इसका जो सरल रेखा होगा वो किस तरीके का होगा, ठीक है। तो ये चीज जो है हम लोग कैसे बता पाएंगे, तो यहां से हम लोग को कैलकुलेट करना पड़ेगा ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और उसके बाद सी वन बटे सी टू, ठीक है। तो ए वन का आने का मतलब छह है और ए टू का आने का मतलब क्या है, देखो तो तीन है, ठीक है। तो बट्टा करेंगे तो एक बटा दो हो गया, ठीक है जी। उसके बाद निकालते हैं बी वन बटे बी टू, तो बी वन के जगह पे माइनस दो है और सी वन के जगह पे कितना है बी वन और बी टू के जगह पे कितना है, तो यानी बाई के बगल वाला तो एक है, ठीक है जी।
देख लो जरा ध्यान से, तो यहाँ से बाई की जगह पे यहाँ पे माइनस बाई है नहीं, तो माइनस हो जाएगा यहाँ पे, तो कट करने के बाद कितना हो जाएगा, ये भी एक बटा दो हो जाएगा। और सी वन बटे सी टू कहने का मतलब यहाँ पे नौ है और बटा में कितना है इधर बारह है, ठीक है। तो इसको कट करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो अगर मैं इसको कट करूंगा तो रुक जाओ एक मिनट, तीन तिया नौ हो गया, चार तिया बारह हो गया। तो ये रहा ए वन बटे ए टू, ये बी वन बटे बी टू और ये सी वन बटे सी टू। तो ए वन बटे ए टू तो बराबर है, ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के साथ, लेकिन बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के साथ, ठीक है। ये वाला कंडीशन इसमें लग रहा है, कौन सा, ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू और उसके बाद बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू। तो अब मुझे बताइए कि ये वाला किस केसेज का है, इसमें होती है रेखा समांतर, यानी कि इसमें कोई हल नहीं होता है, ठीक है। और इस केसेज में लाइन क्या होती है, पैरेलल हो जाती है, तो यानी कि बत्तीस का बी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखना। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तैंतीस की तरफ। तो तैंतीस में क्या कह रहा है कि दो चर एक्स वाई में रैखिक समीकरण का युग्म दिस के वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में कितने हल होते हैं। सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूं कि अगर ये दो चर वाला रैखिक समीकरण है ना और एक ही ठो है, क्योंकि A X plus B Y plus C बराबर जीरो लिखा है तो एक ही ठो है ना, तो अगर एक ही ठो है तो आप सोचो कि आपको पता होना चाहिए कि अगर दो चर वाला रैखिक समीकरण एक ठो है तो इसके अनंत हल होते हैं। कितने हल होते हैं, अनंत। और अगर दो चर वाला रैखिक समीकरण दो ठो है तो इनके तीन केसेज है, या तो एक हल होगा, या तो अनंत हल होगा, या फिर एक भी हल नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली अभी तो यहाँ पे एक ही समीकरण है ना, तो इसका अनंत हल होगा, लेकिन अनंत हल जो है ऑप्शन में है ही नहीं, तो यानी कि डी नंबर ऑप्शन लगा देंगे कि इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस चौंतीस की तरफ। एक सेकंड, ये कितना था, तैंतीस, तो अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौंतीस की तरफ, ठीक है। तो चौंतीस में क्या करा कि रैखिक समीकरण में चर के घातों की संख्या होती है, रैखिक समीकरण में चर के घातों की संख्या होती है। तो ऊपर मैंने आपको बताया था रैखिक समीकरण का जो समान सूत्र होता है बहुपद का तो एक्स प्लस बी होता है, लेकिन समीकरण पूछा है तो बराबर में जीरो लगा लो, ये हो गया रैखिक समीकरण। इसमें चर के घातों की संख्या, तो चर क्या है एक्स, इसके घातों की संख्या कितना है एक, यानी कि चौंतीस का ए नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए इसी के साथ हम लोग बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस में क्या कह रहा है, तो पैंतीस नंबर में कह रहा है कि रैखिक समीकरण युग्म, रैखिक समीकरण युग्म पांच एक्स प्लस टू वाई बराबर सोलह, पांच एक्स प्लस टू वाई बराबर सोलह एवं इतना के हल हैं। तो सबसे पहली बात बच्चे पता है क्या करते हैं, दोनों समीकरण को सॉल्व करने के लिए भाग जाते हैं। मैं तो कहता हूं कि सॉल्व मत करो, इसमें से हर एक बार जो वैल्यू उठा उठा करके इसमें जो है डालो, और जिसको जिसमें दोनों वैल्यू सेटिस्फाई कर जाए ना तो वही होगा इसका सॉल्यूशन, ठीक है। तो आइए सबसे पहले इसको हम डालते हैं इसमें, ठीक है। तो अगर मैं एक्स के जगह पर दो डालूंगा तो पांच दूनी दस हो गया, और उसके बाद यहाँ पे वाई के जगह पर तीन डालूंगा तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छह हो जाएगा, ठीक है। तो दस और छह सोलह, तो इधर भी तो सोलह ही है ना, तो यानी कि ये वाला तो सेटिस्फाई कर गया, और ये वाला जो है इसमें डालेंगे, ठीक है, ये वाला ये जो इसमें डालेंगे तो देख लो ध्यान से, एक्स बराबर दो डालूंगा तो सात दूनी चौदह हो जाएगा, और यहाँ पे है माइनस, और बाई के जगह पे तीन डालूंगा तो यानी कि चार तीन बारह हो जाएगा, ठीक है। तो चौदह में से बारह घटेगा तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, और इधर दो ही तो लाना है, यानी कि पैंतीस का ए नंबर ऑप्शन ही सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि ये जो एक्स बराबर दो और वाई बराबर तीन है, ये दोनों समीकरण को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो पैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पैंतीस का ए नंबर ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब हम लोग क्वेश्चन नंबर छत्तीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस में क्या करा है देखो जरा ध्यान से।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस, ठीक है जी? तो छत्तीस में कह रहा है, छत्तीस में क्या कह रहा है? एक मिनट, अरे भाई हाँ, एक रैखिक समीकरण का घात होगा। एक रैखिक समीकरण का घात क्या होता है? तो अभी अभी मैंने आपको बताया एक होता है, ठीक है, यानी कि छत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस में क्या कह रहा है? तो सैंतीस में कह रहा है, एक मिनट, अरे भाई क्या हो रहा है, अच्छा जी चलो सैंतीस नंबर में क्या कह रहा है कि दो रैखिक समीकरणों के आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं, तब रैखिक समीकरण युग्म का कितने हल होंगे। देखो प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं तो इसमें कितने हल होते हैं, अगर आपको पता है तो जल्दी से बताइए। अगर प्रतिच्छेदी करता है तो देखो एक पॉइंट पे मिल रहा है तो यानी कि इसमें एक हल हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि सैंतीस का बी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस की तरफ। तो अड़तीस में क्या कह रहा है कि समीकरण इतना और इतना के कोई हल ना हो, इतना और इतना के कोई हल नहीं हो तो के बराबर कितना होगा। सबसे पहली बात, दो समीकरण के अगर कोई हल नहीं होते तो इसका क्या कंडीशन है? इसका कंडीशन है कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू एंड then बराबर नहीं होता है सी वन बटे सी टू, ये कंडीशन होता है, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू, ये चीज हम लगा देंगे, ठीक है। देखो ये तो कह रहा है बराबर होता है ना, बट उसने कहा कि के बराबर हमको चाहिए, देखो ध्यान से, इसको के ही बराबर चाहिए ना, तो मैं तो कहता हूं ये वाला कंडीशन लगा लो, बी वन बटे बी टू, तो बी वन के जगह पे कितना है माइनस का एक, और बी टू के जगह पे कितना यहां से हमको पता चलेगा माइनस का दो, और बराबर नहीं होना चाहिए सी वन बटे सी टू, तो सी वन के जगह पे पांच है और इधर लाएंगे तो हालांकि माइनस पांच होगा, तो ये भी तो माइनस में ही होगा ना, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलो मैं लिख देता हूँ माइनस पांच है, ठीक है, और इधर लाएंगे तो माइनस का के हो जाएगा, तो माइनस माइनस हो गया कैंसिल, और ये भी कैंसिल, तो यानी कि के बराबर क्या हो जाएगा, के बराबर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इक्वल नोट नोट इक्वल है, ठीक है, तो पांच दूनी कितना दस, यानी कि के बराबर नहीं हो जाएगा माइनस का दस, ठीक है। तो देखो तो कौन सा ऑप्शन सही है, ओके, तो अड़तीस का सी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ जाते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर उनचालीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर उनचालीस में क्या कह रहा है कि समीकरण युग्म दिस एंड देन दिस का हल है। देखो सबसे पहली बात, इसका जो है हल करने के लिए हमको हल नहीं करना है, हमको चेक कर लेना है कि इसका जो है कैसा हल आने वाला है, ठीक है। तो उनचालीस का सही नंबर जो है क्या होगा, यानी कि सही ऑप्शन जो है क्या होगा, तभी मैं आपको बता दे रहा हूं, ठीक है। सबसे पहली बात, आप यहां से ए वन बटे ए टू, बी वन बटे B two and then C one बटे सी टू कैलकुलेट करो। तो ए वन बटे ए टू कहने का मतलब है दो और बटा में चार, क्योंकि एक्स वन बटे एक्स के बगल वाला और दिस में भी एक्स के बगल वाला लेंगे ना, यानी कि ये हो गया दो और इसके बटा में कितना हो गया चार, तो ये हो गया ए वन बटे ए टू, इसको कट करेंगे तो एक बटा दो हो गया। अब कैलकुलेट करते हैं बी वन बटे बी टू, यानी कि तीन बटा छह, तीन बटा छह, तो ये भी हो गया एक बटा दो, अच्छा जी। और इसको कैलकुलेट करते हैं पांच बटे पंद्रह, या तो इधर ला लोगे तो माइनस पांच बटे माइनस पंद्रह, तो एक ही बात है, तो ये हो जाएगा पांच बटे पंद्रह, कहने का मतलब है एक बटे तीन। अब देखो ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू, लेकिन सी वन बटे सी टू के बराबर नहीं है। तो जल्दी से मुझे सारे बच्चे बताएंगे कि अगर ये वाला कंडीशन लगे कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू और बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू, तो ये किसका कंडीशन है, तो ये किसका कंडीशन है, इसमें कोई हल नहीं होते, यानी कि उनचालीस का सी नंबर ऑप्शन जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है।
आइए इसी के साथ हम लोग बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 40 में क्या कह रहा है, तो 40 में कह रहा है कि समीकरण निकाय दिस एंड देन दिस का अद्वितीय हल होगा। तो अद्वितीय हल कब होता है, जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होता है बी वन बटे बी टू। और इसी केसेज में क्या होते हैं अद्वितीय हल, यानी कि अद्वितीय कहने का मतलब एक और केवल एक हल, और इस केसेज में जो लाइन होती है वो प्रतिच्छेदी होती है, ठीक है। चलिए तो बस 40 क्वेश्चन मैंने जो इस वीडियो लेक्चर के अंदर आपको कराया है, जो कि काफी ज्यादा शानदार क्वेश्चन है, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चन इवन यही सब सारे क्वेश्चन आपके जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि सारे बच्चे ने जो इस मेहनत से, इस शिद्दत के साथ क्लास को एंड तक जो देखा है, तो मैं उनका जो शुक्रगुजार हूं, क्योंकि आप जो इतना मेहनत कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है। तो आपका जो बेहतरीन अंक जो आएगा बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, ये मैं कह रहा हूं, ठीक है। तो इसी के साथ डेली बेसिस पे हमारे साथ जो क्लास करना ना भूले। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही रखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, एंड देन अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, bye bye, all the best and then जय हिंद, धन्यवाद।